Mallikarjun Kharge का इंटरव्यू मैंने किया है, वो क्या कह रहे हैं, उनकी क्या सोच है, पहली बार न्यूज चैनल पर हम दिखाने जा रहे हैं। हमारे साथ एक्सक्लूसिवली बात करने के लिए मौजूद है Mallikarjun Kharge. Mallikarjun Kharge का पहला कदम क्या होने वाला है?
मेरा पहला कदम यही होगा, जो मई महीने में उदयपुर चिंतन शिविर में जो निर्णय गए हैं, लिए हैं, कांग्रेस पार्टी के सभी डेलीगेट्स ने मिलके, वर्किंग कमेटी के मेंबर्स ने मिलके, सीनियर लीडर्स जिनको बुलाया गया था, सभी ने एक राय देकर वहाँ पर एक डॉक्यूमेंट निकाला, पॉलिसी डॉक्यूमेंट।
जी।
उस डॉक्यूमेंट को एक एक करके लागू करना।
क्या पार्टी के अच्छे दिन आ जाएंगे?
देखो, कोशिश करना हमारा काम है और हर इंसान कोशिश और जो होप्स होते हैं, आशा पे आदमी काम करता है और यशस्वी अपेक्षा करता है। तो एक ही दिन में सभी कुछ कहता कह, कर सकता हूँ, अगर कोई कहता है वो ठीक नहीं। संगठन में क्या होता है, सभी लोग मिलके एकजुट होकर अगर काम करेंगे, डेफिनेटली यश मिलता है।
लेकिन जी
और मेरा जो योगदान है, मैं कुछ करना है वो ज़रूर मेरे, हम कितने उसको एफर्ट्स लगा सकते हैं, ज़रूर हम लगाते रहेंगे, क्योंकि politics में मैं बहुत दिन से जुड़ा हूँ, उसीलिए मुझे एक आ, इसके बारे में थोड़ा सा ज्ञान है, हम कोशिश करेंगे।
एक विपक्ष, मतलब जो आपका विपक्ष है, bjp का आरोप है, bjp का आरोप है कि जो भी कांग्रेस का नया प्रेसिडेंट होगा वो गांधी परिवार के रिमोट कंट्रोल से चलेगा, वो रिमोट कंट्रोल द्वारा संचालित होगा। इन आरोपों को आप कैसे देखते हैं?
ये देखो, ये सब झूठे हैं। कांग्रेस में रिमोट कंट्रोल होता है, फलाना होता है, कैंडिडेट जो भी अध्यक्ष बनेगा वो रबर स्टैंप होता है। ये सब जो लोग इस पार्टी के छवि को खराब करने वाले हैं, और bjp का तो हमेशा ये कहना, उनसे क्या लेना देना है हमारे पार्टी के इलेक्शन से। उनके पार्टी में कुछ इलेक्शन हुए हैं, डेलीगेट्स हैं, इलेक्शन अथॉरिटी है, क्या उसके तहत उनका चला है? सब वो कन, आज तक जितने भी उनके प्रेसिडेंट बने सभी कंसेंसस पे ही बने हैं। और वैसे लोग हमको डेमोक्रेसी का सबक सिखा रहे हैं। और बहुत से लोग ये सवाल मुझसे पूछते हैं, क्योंकि ये गांधी परिवार part and parcel of Congress है और कांग्रेस में हर लोग जुड़े हुए हैं, जिसका उसका नेतृत्व जब श्रीमती Sonia Gandhi जी ने 20 साल किया और राहुल गांधी जी ने 2 साल किया, नेचुरली लोग कन्याकुमारी से लेकर कश्मीर तक उनको जानते हैं, बंगाल से लेकर सौराष्ट्र तक जानते हैं। अगर लोग जानते हैं, लोग उनके साथ जुड़ते हैं, तो आप क्यों बार-बार सिर्फ गांधी परिवार गांधी परिवार बोलते हैं?
जी।
वो कांग्रेस के पार्ट एंड पार्सल अविभाज्य अंग है। तो ये कहना गलत है कि
लेकिन लेकिन आप भी आला कमान की चॉइस थे।
ये देखो, मैं बार-बार यही कह रहा हूं, आप वही पूछ रहे हैं। देखो, हम इस कांग्रेस पार्टी से 69 में जुड़े हैं। 55 साल से मैं कांग्रेस पार्टी की सेवा में हूं और 50 साल से मैं चुन के आ रहा हूं।
जी।
अगर जनता का समर्थन नहीं होता, जनता का आशीर्वाद अगर नहीं होता, क्या मैं ये पॉलिटिक्स में इतने दिन जिंदा रह सकता था?
Thank you so much Mallikarjun Kharge.
Thank you, thank you.